नमश्कार मां की रसोह मेँ आपका सुआगत है मैं मम्ता शर्मा आज बनाने जा रहे हूँ केले के चिप्स केले के चिप्स बनाने के लिए हमें सामगरी चाहिए कच्चे केले 3-4 काला नमक आधा चम्मच घुना जेरा आधा चम्मच गरम मसाला आधा चम्मच नमक एक चमच, पानी आवशकता अनुसार, तलने के लिए तेल और हल्दी आधा चमच, सबसे पहले कटोरे में पानी को भरेंगे इसमें आधा चमच हल्दी और आधा चमच नमक डाल कर घोल तयार करेंगे, अब केलों को धो कर छील लेंगे और दोनों तरफ से थोड़ा केलो को काट लेंगे या चाकू की मदद से पतला पतला काट कर घोल में डालकर 20 मिनट के लिए रखतेंगे अब छली में डालकर चिप्स को पानी से अलग कर लेंगे अब गैस जलाएंगे और कढ़ाई में तेल डालकर गरम करेंगे अब इसमें ठोड़ धोड़े चिप्स डालकर- अलट पलटकर मध्यमाज पर हलके सुनहरे रंका होने तक तल लेगे अब एक प्लेट में टीशू पेपर डालकर चिप्स को निकाल लेगे आप इसमें काली मिर्च, काला नमक, भुना जीरा, गरम मसाला डाल कर चिप्स में मिलाएंगे और एक कटोरे में निकाल कर गर्मा गरम चाई या कोफी के साथ परोसेंगे आप इनका सेवन उपवाज में भी कर सकते हैं काला नमक और नमक के स्थान पर आप इसमें संधा नमक कर सकते हैं हमारी ये रेसेपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंटेस में बताएं और यदि आपका कोई सवाल है तो उसको भी आप पूछ सकते हैं अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और हमारे चैनल की सदस्चता अवश्य लें यानि की सब्सक्राइब करें इस विदी को आप हमारी दैवसाई मा की रसोई टोटनेट पर भी पढ़ सकते हैं तो फिर मिलते हैं एक और नए वेंजन के साथ धन्यवाद